सभी स्टूडेंट को मैं बताना चाहता हूं कि छत्तीसगढ़ में जो है सहकारिता विभाग में 3000 पदों पर जो है बम्पर भर्ती, सबसे बड़ी भर्ती नई नई गवर्नमेंट जॉब vacancy हम सभी स्टूडेंट के लिए निकल कर आ चुका है। जी हाँ, छत्तीसगढ़ में जो है सुपरवाइजर और समिति प्रबंधक के पदों पर जो है भर्ती आप लोगों के लिए निकल कर आया है। तो किस तरीके से आप जो है समिति प्रबंधक और सुपरवाइजर आप जो है बन सकते हैं। योग्यता की बात करें तो यदि आप बारहवीं पास हैं, ग्रेजुएशन आपका कंप्लीट है, आप आराम से इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। सैलरी की बात करें तो सैलरी जो है बहुत ही अच्छा आपको इसमें सैलरी जो है दिया जाएगा। पंद्रह हज़ार रुपये से लेकर आपको जो है चालीस हज़ार रुपये तक जो है पर मंथ सैलरी जो है देखने को मिलता है। और गवर्नमेंट जॉब की बात ही अलग होता है, गवर्नमेंट जॉब की वैल्यू अलग होता है, गवर्नमेंट जॉब की ब्रांडिंग ही अलग होता है। आपको गवर्नमेंट जॉब में, गवर्नमेंट सेक्टर में जब आप लोग जॉब करते हैं, नौकरी करते हैं, तो उसमें आपको बहुत ही अच्छा उम्दा सैलरी मिलता है, जिससे आपकी ज़िंदगी पूरी तरीके से बदल सकता है। और 3000 पदों पर जो है सबसे बड़ी भर्ती जो है सहकारिता विभाग में निकल कर आया है। और आपको बताना चाहता हूं कि सहकारिता विभाग में 3000 पदों पर जो भर्ती निकला है और इसकी भर्ती परीक्षा की बात करें तो vyapam के द्वारा एग्जाम्स लिया जाएगा। जी हाँ, vyapam के द्वारा आपका एग्जाम जो है होगा। 3000 पोस्ट हैं, जिसमें 1700 पोस्ट अकेले आपके जो है समिति प्रबंधक के होंगे और वहीं दो हज़ार अंठावन पोस्ट आपके जो है हर पांच समितियों में जो है एक सुपरवाइज़र का होने वाला है। तो छत्तीसगढ़ में एक के बाद एक आप लोगों के लिए भर्ती है, एक के बाद एक आप लोगों के लिए नई नई गवर्नमेंट जॉब vacancy आप सभी स्टूडेंट के लिए निकल कर आ रहे हैं। तो जितना हो सके आपको एग्जाम्स की तैयारी करना है, जितना हो सके आपको एग्जाम्स की स्टडी करना है, प्रिपरेशन करना है, तभी आपका सिलेक्शन जो है हो पाएगा। अगर आप अच्छे से मेहनत नहीं करेंगे, अच्छे से एग्जाम्स की तैयारी नहीं करेंगे, स्टडी नहीं करेंगे, तो आपका सिलेक्शन बिल्कुल भी नहीं हो पाएगा। तो सहकारिता विभाग में 3000 पोस्ट जो है निकल कर आया। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि किस तरीके से आपको एग्जाम्स की तैयारी करना है, कौन-कौन से बुक्स को आपको फॉलो करना है, किस तरीके से आपको जो है पढ़ाई करना है जिससे आपके सिलेक्शन हो जाए और आप एग्जाम्स को आसानी से क्वालिफाई कर पाएंगे। तो सबसे पहले मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ 3000 पोस्ट जो है निकल कर आप सभी स्टूडेंट के लिए आया है। तो 3000 पोस्ट के लिए 1700 पोस्ट समिति प्रबंधक के, दो हज़ार अंठावन पोस्ट हर पाँच समितियों में जो है एक सुपरवाइज़र के। तो इसके लिए सबसे मेन इंपॉर्टेंट है 150 प्रश्न जो है आपके एग्जाम्स में पूछे जाएंगे, प्रत्येक प्रश्न एक अंक के होंगे। और इसके साथ ही ये भी चीज़ आपको बताना चाहता हूँ कि इसमें आपके एग्जाम्स में माइनस मार्किंग होगा, निगेटिव मार्किंग भी देखने को मिलेगा। जी हाँ, आपके एग्जाम्स में माइनस मार्किंग होगा, निगेटिव मार्किंग होगा, तो जितना हो सके आपको माइनस मार्किंग, निगेटिव मार्किंग से बच के रहना। देखिए, निगेटिव मार्किंग के वजह से ही काफ़ी स्टूडेंट का सिलेक्शन नहीं हो पाता, इसलिए निगेटिव मार्किंग से आपको जितना हो सके बच के रहना। आपको मैं बतलाना चाहता हूँ कि सबसे अधिक प्रश्न आपके छत्तीसगढ़ से पूछे जाएंगे। जी हाँ, सी जी जी के के बारे में, छत्तीसगढ़ के सामान्य जानकारी के बारे में। तो छत्तीसगढ़ के बारे में यदि आपको कंप्लीट नॉलेज चाहिए तो सी जी के लिए कंप्लीट जानकारी के लिए सबसे पहले आपको जो है विकास परख का मासिक पत्रिका लेना है। इसके साथ ही आपको जो है अर्जुना का करंट अफेयर्स लेना है। तो सी जी करंट अफेयर्स के लिए आपको दोनों से तैयारी करना है। इसके साथ इंडियन वर्ल्ड करंट अफेयर्स के लिए आपको प्रतियोगिता दर्पण लेना है, जो आपका मंथली मैगजीन रिलीज होता है। तो इस तरह से हम जो है छत्तीसगढ़ में सी जी करंट अफेयर्स एग्जाम्स की तैयारी अच्छे से कर पाएंगे और आपको करंट अफेयर्स के बारे में जो है कंप्लीट नॉलेज मिल जाएगा। तो एक के बाद एक आप लोगों के लिए छत्तीसगढ़ में नई नई गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज, नई नई भर्तियाँ आप सभी स्टूडेंट के लिए निकल कर आ रहे हैं। तो जितना हो सके आपको एग्ज़ाम्स की स्टडी करना है, तैयारी करना है, प्रिपरेशन करना है, तभी आपका सिलेक्शन जो है हो पाएगा, अन्यथा आपका सिलेक्शन जो है नहीं हो पाएगा। और इसके साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैथ्स के बारे में भी आपको कंप्लीट नॉलेज होना चाहिए। मैथ्स में आपके एग्जाम्स में आएंगे घातांक, अनुपात, समानुपात, चक्रवृद्धि ब्याज, साधारण ब्याज, लघु गणक, घन, घनाभ, औसत, चाल, समय तथा दूरी, इनसे संबंधित प्रश्न आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो गणित की तैयारी यदि आप करना चाहते हैं, मैथ्स की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, तो गणित की तैयारी करने के लिए आप जो है डॉक्टर आर एस अग्रवाल का बुक ले सकते हैं। तो यदि आप डॉक्टर आर एस अग्रवाल के बुक से मैथ्स की तैयारी करेंगे, मैथ्स की प्रिपरेशन करेंगे, आपको मैथ्स के बारे में complete A to Z knowledge मिल जाएगा और आप मैथ्स गणित में बहुत अच्छे से नंबर ला सकते हैं। तो एक के बाद एक आप लोगों के लिए भर्तियाँ, एक के बाद एक आप लोगों के लिए नई नई गवर्नमेंट जॉब vacancy जो है होने वाला है। तो जितना हो सके आपको एग्जाम्स की स्टडी करना है, जितना हो सके आपको पढ़ाई करना है, प्रिपरेशन करना है, तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा, अन्यथा आपका सिलेक्शन जो है नहीं हो पाएगा। तो बस मेहनत करना है, एग्ज़ाम्स की तैयारी करना है, स्टडी करना है। तो बस मेहनत करते रहिए, एग्ज़ाम्स की स्टडी करते रहिए, प्रिपरेशन करते रहिए, आपका सिलेक्शन जो है अवश्य रूप से हो पाएगा। तो एक के बाद एक आप लोगों के लिए भर्ती होने वाला है। तो 3000 पदों पर जो है बम्पर भर्ती आप सभी स्टूडेंट के लिए निकल कर आया है। तो आप लोगों को यही मैं बोलना चाहता हूँ कि आपको मेहनत अच्छे से करना है, एग्ज़ाम्स की तैयारी अच्छे से करना है, तभी आपका सिलेक्शन जो है हो पाएगा। अगर आप मेहनत कर रहे हैं, तैयारी कर तैयारी कर रहे हैं और आपको एक बेहतर रिजल्ट चाहिए तो उसके लिए रिवीजन भी करना ज़रूरी है। जो पढ़ रहे हैं उसका रिवाइज़ भी करना ज़रूरी है। अगर आप आज पढ़ रहे हैं, कल गैप करेंगे, फिर परसों स्टार्ट करेंगे, तो ऐसे में और जो पढ़ा हुआ रहेगा वो भी भूल जाएंगे। तो 3000 पदों पर जो है भर्ती होने वाला है। तो आप लोगों को यही बोलना चाहता हूँ कि छत्तीसगढ़ में नई नई गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज, नई नई भर्तियाँ आप सभी स्टूडेंट के लिए होने वाला है। तो जितना हो सके एग्ज़ाम्स की स्टडी कीजिए, जितना हो सके एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन कीजिए, तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा, अन्यथा आपका सिलेक्शन जो है बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। और कुछ ही मौके होते हैं जो आपकी ज़िंदगी को पूरी तरीके से बदल सकते हैं। अगर आपको ये मौका मिल रहा है, ये अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिल रहा है, तो बेझिझक आप एग्ज़ाम्स की स्टडी कर सकते हैं, एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन कर सकते हैं, तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा, अन्यथा आपका सिलेक्शन जो है देखने को नहीं मिलेगा। तो बस यही बोलना चाहता हूँ, मेहनत करते रहिए, एग्ज़ाम्स की स्टडी करते रहिए, प्रिपरेशन करते रहिए, आपका सिलेक्शन जो है अवश्य रूप से हो पाएगा। और आज नहीं तो कल आपकी ज़िंदगी ज़रूर बदलेगा, आज नहीं तो कल आपको कामयाबी, आज नहीं तो कल आपको सक्सेस, प्रसिद्धि, सफलता जो है मिलने वाला है। तो ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा एग्ज़ाम्स की स्टडी कर सकते हैं, प्रिपरेशन कर पाएंगे, देन आपका सिलेक्शन जो है अवश्य रूप से हो पाएगा। तो 3000 पदों पर जो है सबसे बड़ी भर्ती सहकारिता विभाग में निकल कर आए हैं। तो एक के बाद एक आप लोगों के लिए भर्ती है, एक के बाद एक आप लोगों के लिए नए नए गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज अपॉर्चुनिटीज़ होने वाला है। देखिए छत्तीसगढ़ में vyapam में एक के बाद एक आप लोगों के लिए वैकेंसीज निकल कर आ रहा है। अब ये आपके ऊपर है कि आप किस तरीके से एग्जाम्स की स्टडी कर सकते हैं, प्रिपरेशन कर सकते हैं। आप लोगों ने देखा ही है कि cg vyapam जब कुछ भी काम करता है तो बहुत अच्छे काम करता है और आप लोगों ने सोचा भी नहीं था कि 29 जनवरी को एसआई भर्ती परीक्षा हो जाएगा। तो एक के बाद एक आप लोगों के लिए भर्तियाँ, एक के बाद एक आप लोगों के लिए vacancy जो है निकल कर आ रहे हैं। बस मेहनत करते रहिए, तैयारी करते रहिए, आपको सफलता, आपको कामयाबी जो है अवश्य रूप से मिल पाएगा। तो सहकारिता विभाग में 3000 पदों पर जो है बहुत ही महत्वपूर्ण भर्ती, बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी, अपडेट्स हम सभी स्टूडेंट के लिए निकल कर आ रहे हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम्स की तैयारी कीजिए, देन आपका सिलेक्शन अवश्य रूप से हो पाएगा और आपको कामयाबी, सक्सेस, प्रसिद्धि जो है अवश्य रूप से मिलने वाला है। तो बस मेहनत कीजिए, एग्ज़ाम्स की स्टडी कीजिए, एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन कीजिए, एग्ज़ाम्स की तैयारी कीजिए, तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा। और अगर आप तैयारी नहीं करेंगे, अगर आप मेहनत नहीं करेंगे तो आपका सिलेक्शन जो है बिल्कुल भी नहीं हो पाएगा। तो बस इसी तरह से मेहनत करते रहिए, एग्ज़ाम्स की तैयारी करते रहिए, आपको सफलता, आपको कामयाबी, सक्सेस जो है अवश्य रूप से मिलने वाला है। और कुछ देर की खामोशी है, कानों में फिर शोर होगा, तुम्हारा तो वक्त आया है, मेरा तो दौर होगा। अपने आप से यही बोलो कि आपकी ज़िंदगी ज़रूर बदलेगा। तो वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। आप लोग वीडियोस देखते हैं लेकिन वीडियो को शेयर नहीं करते, प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए ताकि बाकी स्टूडेंट तक भी वीडियो पहुंच सके और बाकी स्टूडेंट को भी नई नई जानकारी, गवर्नमेंट जॉब vacancy से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी मिल पाए। तो आप लोगों से यही बोलना चाहता हूँ, तैयारी अच्छे से करना, मेहनत अच्छे से करना, सफलता कामयाबी ज़रूर मिलेगा। सफलता कामयाबी एक दिन के मोहताज नहीं होता। सफलता को पाने के लिए आपको हर रोज़ जो है बार बार मेहनत करना होता है, तब जाकर कहीं आपको सक्सेस मिलेगा, तब कहीं जाकर आपको जो है कामयाबी मिल पाएगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, धन्यवाद।